मनोविज्ञान के कुछ मजेदार रोचक तथ्य जो कर देंगे आपको हैरा यह एक ऐसा साइंस है जिसमें आप व्यक्ति के मन की भावनाओं को समझ सकते हैं आप इसकी मदद से अपने पार्टनर की भवनाओं को आसानी से जान सकते हैं साइकोलोजी एक ऐसा मनोविज्ञान है जो हमारी आत्तों से जोड़ता है मानव के व्यवहार में होने वाले बदलावों की भली भांती पहचान करवाता है ऐसे लोगों को पहचानने में मदद मिलती है आज की यह जानकारी आपको जरूर काम आएगी इसकी मदद से आप मानव व्यवहार को समझने में मदद मिलेगी एक साइकोलोजी के अनुसार यदी किसी पुरुष को किसी बात से तकलीफ पहुचती है तो वह इस बात को भूल जाते हैं लेकिन कभी माफ नहीं करते वहीं यदि किसी महिला को किसी बात से तकलीफ पहुँचती है तो माफ कर देती है लेकिन कभी उस बात को भूलती नहीं है दो अधिक्तर लोग ऐसे लोगों पर ज्यादा ध्यान देते हैं जो उन्हें नजरंदास करते हैं उन पर नहीं जो उन्हें भाव देते हैं यह मानव व्यवहार है तीन एक शोध के अनुसार लड़के भले ही सारा दिन सबसे फलर्ड करते हैं लेकिन रात के समय वह उस लड़की के बारे में जरूर याद करते हैं जो उनका सच्चा प्यार होता है चार अधिकतर हैंसम लड़के या तो सिंगल होते हैं या फिर अपने प्यार में नाकामियाब होते हैं पांच लड़की अपनी चाहत हमेशा इशारों के जरीए ही बताती हैं वह कभी सामने से आकर अपने प्यार का इजहार नहीं करती चाहे कुछ भी हो जाए छे साइकोलोजी कहता है कि आप जितना भी साइकोलोजी यानि मनोविज्ञान का ज्ञान रखेंगे आपकी सफल होने की उम्मीद सक्तर प्रतिशत बढ़ जाती है जिससे आप अपने मनपसंद कामों को जल्द से जल्द पूरा करने में सक्षम हो जाते हैं साथ क्या आप जानते हैं हम जिस विचार को अपने दिमाग में बार-बार सोचते रहते हैं तो हमारा दिमाग कुछ ऐसे तुन्त निर्मित कर देता है जिससे विचार किया गया वह सब हमारे जीवन में सत्य हो जाता है आठ यूमन साइकोलोजी के अनुसार यदि कोई पार्टनर कितनी भी बड़ी गल्ती क्यों न कर दे सामने वाला व्यक्ति जितना उसे प्यार करता है उतनी ही आसानी से उसे माफ भी कर देता है नौ यदि आप किसी को अपनी बात बता रहे हैं और सामने वाला व्यक्ति अपना सर नीचे जुका कर सुन रहा है तो इसका मतलब है कि वह आपकी बातों में दिल्चस्पी नहीं रख रहा है और आपको बुरा न लग जाए तो बताना भी नहीं जा रहा है दस जो व्यक्ति जूट बोलने में महारती होता है वह दूसरों का जूट आसानी से पकड़ लेते हैं ज्यारा किसी को अपने साथ चलने के लिए पूछते समय यदि आप उसके कंधे पर हाथ रख देते हैं तो उस व्यक्ति की हा करने की संभावना अधिक होती है बारा यदि किसी समूह में कुछ लोग किसी व्यक्ति का मिलकर मजाक बनाते हैं तो वह व्यक्ति उसको सबसे ज्यादा देखता है जिसे वह अपने दिल के करीब मानता है तेरा यदि कोई व्यक्ति आपसे दूर जाना चाहता है तो उसे जाने दीजिए आप जितना उसे रोकने की कोशिश करेंगे वह व्यक्ति उतना ही जाने की कोशिश करेगा और आपकी कदर नहीं करेगा चौदा आप जीतने ठंडे कमरे में सोयेंगे उतना ही डरावने सपने आने के चांस होते हैं पंदरा जो व्यत्ती आपसे जरा, जरासी बातों पर गुस्सा या नारास हो जाता है, इसका मतलब है उसे आपसे और साथ और प्यार की जरूरत है सोला पुरुष किसी के भी प्यार में पढ़ने के लिए तीन दिन ही लगाता हैं, लेकिन महिलाएं अठारा डेट्स पर जाने के बाद भी किसी के प्यार में आसानी से नहीं पढ़ती सत्रा जो व्यक्ति अधिक शर्माते हैं, वह अधिक दयालू और भरोसे मंध होते हैं अठारा हमारा दिमाग खुद से एक भी चहरा नहीं बना सकता, इसलिए सपने में नजर आने बाले व्यक्ति और जगह हमें कहीं न कहीं देखी होती हैं उननीस पुरुष हर साथ सेकेंड में सेक्स करने के बारे में सोचता है 20 ज्यादा तर लड़कों को इमोशन लड़कियां पसंद होती हैं